So, Hello बच्चा लोग, Welcome Back और इस सेशन में हम भी डिसकस करने वाले है Optical Instruments हम लोग इस सेशन में इसके फॉर्मलेस इसके कॉंसिप्ट को बहुत कम समय में डिसकस करने वाले है और at the end हम लोग कुछ previous year questions को भी देखेंगे जो कि आपके confidence को बहुत ज़्यादा boost कर देगा ठीक है और हम लोग यहाँ पर जो topics को cover करने वाले है that is your human eye बहुत बच्चे human eye और eye defects को छोड़ के जाते हैं लेकिन मैं आपको पता दूँ कि eye defects पर आपको j main 2021 में March attempt में एक सवाल पूछा गया था ठीक है तो आपको यह सारे चीज़ पता होना चाहिए और human eye आपका basically foundation को मजबूत करता है फिर हम लोग यहाँ पर देखेंगे angular size simple microscope, compound microscope, refracting telescope, limit of resolution and resolving power और फिर हम लोग अंत में देखेंगे कुछ numericals यह सारे जो concept है इन सब पे आपको already previous year questions आ चुका है आप जब इस वीडियो को देखें तो अन तक देखें और ज़रूर से comment section में हमको लिख के बताईएगा कि क्या आप लोगों ने यहाँ से कुछ नया सीखा है, कुछ different आपने यहाँ पे देखा है and trust me कुछ भी आपको extra नहीं बताई जाएगा, सब वही होगा to the point बाते होगी जो आपको exam में आता है ठीक है, चलिए, इसके लावा तीन और important बाते, सबसी पहली बात कि हम लोगों ने इसके लावा बहुत सारा topics को revise किया है कम से कम समय में बहुत बच्चे उसका फाइदा उठा रहे है, सभी आपको एक playlist में है और उसका link आपको नीचे मिल जाएगा इसके लावा आपको नीचे मिलेगा एक gold mine link जिसमें इस channel का सारा link customized way में लिखा हुआ है तो आप जाके उसको भी click करें, आपके exam के लिए बहुत ज़़ा फाइदा मन्द होने वाला है चाहे आप J aspirant हो या फिर आप NEET aspirant हो, ठीक है और तीसरे important बात कि इस पूरे session का free PDF note आपको नीचे मिलेगा आप उसे download कर सकते हैं, लेकिन still मैं recommend करेंगा कि आप इसको पूरा अन तक सुने आपको बहुत ज़़ादा benefit मिलेगा, ठीक है तो चलिए, हम लोग सबसे पहले बात कर लेते है, human eye की और यह अपना एक symbolic diagram है, human eye का, ठीक है अब यहाँ पर आपको दो important नाम होता है, which is your near point and far point right, for a normal eye, for a normal eye, जो far point होता है far point का मतलब है कि आप कितने दूर की चीज़ों को clearly देख सकते है so for a normal eye, far point आपका infinity होता है, तभी यह rays जो है वो parallel आ रही है and after converging, यह retina पे meet करेंगी अगर आपका ray, retina पे ही converge होता है, which means आपको crystal clear image दिखाई देगा अगर यह converging, right side या left side होता है, इसका मतलब आपको retina पे blur image दिखाई देगा blur image दिखाई देगा, यही होता है, अगर आपके eye में defect होता है for example, myopia या फिर hypermetropia, सभी हम लोग इसके next slide में भी देखेंगे बढ़िया है, और जो near point है, यानि कि हम object को कितना नस्दीक ला सकते है ताकि हम अपने आख पे बहुत ज़ादा stress ना दिए हुए एक clear image देख सके so that distance is basically your capital D, इसको हम लोग कहते है least distance of distinct vision जिसकी value होती है 25 cm, 25 cm, अब यहाँ पे आप ध्यान से देखे, इस ciliary muscle का basically काम होता है इस lens के focal length को change करना by compressing it, by compressing it, जब आप किसी नस्दीक के चीजों को देख रहे होते हो तो यह ciliary muscle इस lens को basically इस तरीके से compress करता है, वहाँ पे एक stress develop करता है stress develop करता है और focal length change करना जरूरी है ताकि हर बार image आपका retina पे ही बने that is very very important point and that is why जब हम लोग नस्दीक के चीजों को बहुत देर तक देखते हैं लगतार हम लोग 8-8 गंटे अगर अपने नस्दीक वाले text को देख रहे हैं, पढ़ाई कर रहे हैं हमारे आँख में stress develop हो जाता है, एक pain होने लगता है हमारे आखों में ठीक है चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं defects पे तो यह अपने चार important defects है जिसकी उपर आपको पहले भी सवाल आ चुका है सबसे पहला होता है अपना myopia जिसे हम near sightedness भी कहते हैं बढ़िया है अब इस defect में क्या होता है कि हमें दूर की चीजे clearly दिखाई नहीं देती है ठीक है तो यह क्यों हो रहा होता है because rays converge before retina तो अगर आपको इसको rectify करना होता है तो आप एक concave lens अपने आख के आगे लगाते हो so basically मुझे भी myopia है तो यह जो lens है this is your concave lens ठीक है अच्छा hypermetropia यानि की far sightedness इसमें हमें नजदीक के चीजे clearly नहीं दिखाई देती है तो इसके लिए हम लोग convex lens का इस्तमाल करते है ठीक है focal length को vary करना मुश्किल हो जाता है ठीक है तो इस कारण से नजदीक के चीजे हमको दिखाई नहीं देती है और इसके लिए जो अपना corrective lenses है हलाकि बहुत सारा यहाँ पे आपको सिर्फ एक example लिखा हुआ है bifocal lens और आपका जो चौथा defect that is your astigmatism जिसमें हमको image distorted form होता है ठीक ह और इसका correction के लिए we use cylindrical lenses अब यहाँ पे आपको एक और important point लिखा हुआ है generally it occurs if the eye is myopic or hypermetropic hypermetropic right है अच्छा और यह क्यों होता है क्योंकि हमारा जो cornea होता है उसका curvature basically deform हो जाता है ठीक है बढ़िया है अब बात करते हम लोग angular size की हमारे आख को कोई object छोटा दिखता है angle कितना subtend कर रहा होता है angle कितना subtend कर रहा है किसी building के अगर हम नजदीक खड़ है तो वो building हमें बहुत लंबी दिखाई देती है लेकिन अगर हम लोग बहुत दूर चले जाए तो वही building हमें छोटी दिखाई देती है this all depends on the angle subtended by the object यह आपका same height का object है यह भी आपका HO length है यह लेकिन यह object नजदीक है तो आप देख सकते है यह theta 2 angle subtend कर रहा है लेकिन यही वाला object अब theta 1 angle subtend कर रहा है और आपको यहाँ पे दिख रहा है कि यह theta 1 आपको theta 2 से छोटा है इसी theta को हम लोग बोलते है यहाँ पे angular size और आप देख सकते है theta 1 जो आपका होगा that is going to be your h0 by x1 and theta 2 is going to be your h0 by x2 बढ़िया है यहाँ पे यह सारे angles आपके small angles है बढ़िया है अब हम लोग बात करते है simple microscope की we have made the understanding of angular size अब हम लोग उसते है simple microscope में यह अपना reference point है reference point कहने का क्या मतलब है हम किसी object को जितना नजदीक लेके आएंगे हमको उतना बड़ा angle subtend होता है हम लेकिन maximum कित ना बड़ा angle subtend करवा सकते है that will be defined by capital D क्योंकि इससे नजदीक हम object को ला नहीं सकते इससे नजदीक हम object को ला नहीं सकते otherwise image blur formation चालू हो जाएगा बढ़िया है तो यहाँ से हमने यह define कर दिया कि angular size of the object is equal to HO by D HO by D height of object upon D where D is 25 cm right for a normal eye बढ़िया है लेकिन still this object is very very small still we are not able to see it clearly हम हमको इसको बड़ा करके देखना है तो हम लोग यहाँ पे एक simple microscope यानि कि एक convex lens का इस्तमाल करेंगे जहाँ पे हम object को इस तरीके से place करेंगे ताकि यह focal length के right side हो तो आपको पता है इस case में आपको एक virtual image बनता है और यही ray आपको जब observer के आँख में जाता है तो इस observer को लग देख सकते इस theta i theta i is what ho by u ho by u ठीक है hi by d मत ले लेना right हमें यहाँ पे एक formula derive करना है so theta i is equal to ho by u और u हम लिख सकते है by using your lens formula right यह आपका object distance यह आपका image distance और इस lens का कोई focal length होगा तो यह आपको जगा df upon d plus f लेकिन आपको धिहान रखना है कि यहाँ पे आपको value सिर्फ magnitude में put क आपको आप sign का चिंता नहीं करना है वो already taken care of है बढ़िया है अब magnification आपको यहाँ पे होता है angular size of image upon angular size of object और यह आपका निकल के आना वाला है 1 plus d by f अब इस चीज़ को आप याद कर लो क्योंकि यही आपको compound microscope में भी use होने वाला है ठीक है अच्छा दूसरा यहाँ पे situation हो minimum stress होता है एकदम relaxed case में हमारा आख उस समय होता है so image at far point इसको कहते है at infinity तो आप यहाँ पे देख सकते है यह जो theta i है this is your ho by f क्योंकि अगर image infinity पे बना है इसका मतलब आपका object focal length पर रखा हुआ था तो यह आपका हो जागा theta i यहाँ से आपका आगया magnification d by f तो आप देख सकत है in the case of simple microscope minimum magnification होता है d by f और maximum होता है 1 plus d by f तो इसके बीच महीं आपका इसका magnification लाई करता है from d by f to 1 plus d by f बढ़िया है अब हम लोग बात करते है compound microscope की and please इसके construction पे भी ध्यान दिजिएगा क्योंकि सवाल कभी कभी direct नहीं आता है indirect आता है तो आपको इसका पूरा construction भी पता ह होना चाहिए अब compound microscope में आपके पास दो lens होता है यह आपका होता है objective lens जहां पे आपका यह object रखा होगा this is your eye piece your eye lens जहां से observer object को देख रहा होता है ठीक है इसका focal length f o इसका focal length f e इन दोनों के बीच का जो दूरी होता है lens के जो बीच का दूरी होता है उसको हम लोग कहते है capital L which is your tube length tube length बढ़िया है अब यहां पे आपका object रखा है जिसका height h o है इसका lens से दूरी u o है और आपका जो image बना है that is at v o ठीक है अच्छा इसका height है h1 यह हमारे लिए यहां पे irrelevant फिलाल लेकिन यह image यह image इस तरीके से बना है so that वो इस lens के focal length के अंदर हो right ताकि जब इस वाले lenses से refraction हो आपको एक virtual image मिले virtual image मिले right तो हमारे पास यहां पे भी दो situation होगा पहला situation होगा कि अगर हमारा यह final image capital D पे बना है image at capital D आपको हमेशा यही दो case होगा image at capital D और दूसरा case होगा image at infinity जिसे हम लोग normal adjustment भी बोलते हैं आपको numericals में terms use किया जा सकता है normal adjustment का मतलब आपका आ compound microscope में basically magnification multiply हो रहा है इसका magnification multiplied by इसका magnification of object lens multiplied by magnification of eye piece तो यहां पे आपका formula बनके निकलेगा अगर आपका image बनता है D पे हमको पता है कि इस lens के कारण जो magnification होगा that is your V by U और इस वाले lens के कारण जो आपका magnification होगा which is similar to your simple microscope वो हमको निकल के आता था 1 plus D by FE हमने अभी यहां प F ठीक है तो यह आपका formula हो जाएगा magnification अगर आपका image बनता है D पे और अगर आपका image बनता है infinity पे then this is your magnification V by U तो आपका होना ही है due to objective lens और D by FE इस lens के कारण है क्योंकि image बनेगा infinity पे this diagram is for image formation at D infinity में क्या होगा यह UE के जगा आपका हो जाएगा FE यानि कि इस lens के कारण जो object आपका image बनेगा वो image इसके focal length पे बनेगा ताकि आपका final image बने infinity पे are you getting my point तो यह आपका हो जाएगा magnification अब यहाँ पे इस point को देखिए यह point बहुत कम जगा आपको बताया जाता है लेकिन इसके उपर आपको direct formula based question पूछा गया था in your previous year question राइट जही में 2020 में अब यहाँ आप ध्यान से देखिए generally क्या होता है आपका जो FO होता है यह बहुत छोटा होता है as compared to your tube length and same goes for your FE अगर यह condition है so in that case आपका जो formula होगा यह वाला same रहेगा V0 की जगा हम लोग यहाँ पे लिखेंगे tube length और UO की जगा हम यहाँ पे लिखेंगे FO right same चीज आपको यहाँ पे भ रखें इसके अंत में जो हम लोग question discuss करेंगे वहाँ पे इसका example आपको दिखाया जाएगा जहां तक बात है tube length की it is very very easy यहाँ पे आपको अगर समझ में आ गया कि tube length होता क्या है तो अगर आपका image D पे बन रहा है in that case your tube length is going to be this VO plus UE VO plus UE right और अगर आपका image infinity पे बन रहा है तो VO तो रहने वाला है लेकिन अब UE की जगा क्या होगा FE FE right क्योंकि अगर image infinity पे बन रहा है तो यह वाला जो H1 बना होगा यह जो आपका image बना होगा वो इस lens के focal length पे बना होगा बढ़िया है चलिए हम लोग आगे बढ़ते है next is your refracting telescope refracting telescope बढ़िया है अब refracting telescope में क्या होता है यह वाला आपका जो objective lens है यह आपको बड़े aperture का होता है और इसका focal length भी बढ़ा होता है microscope में इसका focal length बढ़ा था as compared to this यहाँ पे objective lens का focal length बढ़ा होता है इसका aperture size बढ़ा होता है क्योंकि हमें बहुत दूर की चीज़े देखनी होती है हमें stars को देखना होता है वो बहुत द दूर से आ रहा है उसका light है वो बहुत distance travel कर रहा है तो light fade out हो जाता है so we want जादा से जादा light को हम लोग capture करें in this lens so इसी लिए इसका aperture size जादा होता है एक तो यह चीज़ आपको पता होना चाहिए अब उसके बाद यहाँ पे भी आपको वही nomenclatures है यह आपका fe है यह आपका theta naught right infinity raise आपको आ रही है this is your theta naught तो हम theta naught को यहाँ से ने यहाँ से ले ले लेते है तो आप देख सकते है कि आप theta naught को यानि की angular size of object को आप क्या लिख सकते हो आप क्या लिख सकते हो h1 by fo देख रहा है angular size of object is h1 by fo अच्छा angular size of image कितना हो जाएगा ध्यान से देखिए h1 by ue ue dfe upon d plus fe बस खतम है अब अपने पास क्या होता है अगर image आपका बना है d पे अगर image आपका बना है infinity पे तो यह diagram आपका हो जाता है image formation at d बढ़िया है so in that case theta i by theta naught यह आपका formula बन जाएगा यहाँ पे आपको values में सिर्फ magnitude ही substitute करना है जहां तक बात आता है image formation at infinity infinity पे image कब बना हो होगा very logical right अगर यह वाला जो image है h1 image अगर इस वाले lens के focal length पे बनेगा तभी आपको final image infinity पे बनेगा इसका मतलब ue को हमको replace कर देना है क्या चीज़ से fe से fe से तो यह अपना formula हो जाता है fo by fe very easy to remember fo by fe tube length अगर आपका image d पे है then this is your tube length अगर आपका image infinity पे है then this is your tube length fo plus fe ठीक है अच्छा अब हम लोग बात करते है limit of resolution and resolving power बहुत कम बच्चों को यह चीज़ सही तरीके से समझ में आता है right यह basically आपको diffraction का part होता है लेकिन क्योंकि optical instrument से यह related है इसी एक वीडियो में आपको यह discuss किया जा रहा है we have separately discussed diffraction interference and everything in a separate video ठीक है अच्छा limit of resolution में यहाँ प यह किसी distance पे है यह theta 1 angle subtend कर रहा है तो जब इसका refraction होगा तो retina पे कहीं image बनेगा और दोनों का image भी काफी separated है separated है so we are able to clearly distinguish between both the objects बढ़िया है लेकिन अगर हम इसे दोनों object को और दूर ले जाए आप देख सकते हमने इसे दूर ले गए तो आपको दिख रहा है ना कि यह द दूर ले जाए और दूर ले जाए हम लोग इसको तो आप देख सकते कि किस तरीके से दोनों image और नजदिक आ गई है यानि कि एक ऐसा situation आ सकता है कि जब दोनों image formation almost overlap कर जाए and in that situation you won't be able to distinguish between the two objects right अगर आप distinguish कर पा रहे है उसी को कहते है resolve कर देना image are resolved, images are resolved right तो हमको एक limiting case की बात करनी होगी वो कौन सा minimum theta है वो कौन सा minimum theta है जिसके लिए आपको images just resolved है उसी को हम लोग कहते है limit of resolution उसी को हम लोग कहते है यहाँ पे limit of resolution minimum angle of theta for which the images are just resolved right और उसके inverse को हम लोग कहते है resolving power resolving power right so that is the whole concept behind it अगर हम लोग यहाँ पे i की बात करें यह दोनों आपका object है इनके बीच का separation small d है i का जो यह lens है उसका aperture size को capital D बोला जा रहा है and objects का distance i से x है ठीक है so यह हो गया minimum theta that is for which images are just resolved so that theta is given by 1.2 to lambda y capital D D is the aperture size तो resolving power इसका उल्टा हो जाएगा और अगर आपसे कोई इस D के बारे में पूछता है तो यह D आपको कितना हो जाएगा x into theta x into theta ठीक है कहीं कहीं पे आपको यह लिखावा मिलेगा कि यह D को ही बोला जाता है limit of resolution ठीक है तो depend करता है आप अपने सवाल को पढ़ लिजेगा आप 4 option को देख लिजेगा कि आपसे यह angle पूछा जा रहा है या फिर आपसे इन दोनों के बीच का separation पूछा जा रहा है ठ D is what D is the aperture size of the objective lens right objective lens and resolving power इसका उल्टा हो जाएगा तो आपको यहाँ पर relation भी ध्यान में रखना है resolving power is proportional to D inverse related to lambda तो अगर आपका D बढ़ता है अगर आपका D बढ़ता है इस question पूछा गया था previous year वो example आपको last में दिखाये जाएगा microscope में आपसका derivation में ना पड़े लेकिन NCRT में आपको same चीज दिया हुआ है यहाँ पर आपको सिखाये जाएगा कि आपको formula को use कैसे करना है तो यह अपना objective lens of the microscope ठीक है यह formula आपको याद रखना है this is your D minimum यानि क दोनों object के बीच का minimum separation क्या होना चाहिए for it being just resolved so this is your 1.22 lambda upon 2 mu sin beta lambda आपको समझ में आता यह wavelength हो गया mu क्या है mu is a refractive index between the lens and the object यहाँ पे जो भी refractive index of medium है beta क्या है beta is the half angle subtended by the aperture this lens at the focus इस lens का जो focus होगा वहाँ पे कितना angle subtend कर रहा है this is your beta आपको diagram के थूर समझाया भी जा रहा है this is your half angle beta राइट इसी का ultra कर दो तो resolving power अब यहाँ पे आपको एक बहुत important point है mu sin beta इस mu sin beta को कहा जाता है numerical aperture na और यही आप से पूछा गया तब PYQ में what is the numerical aperture आपको यह formula यूज़ करना था ठीक है चलिए आगे बढ़ते हम लोग अब हम लोग आ जाते है अपने previous year question में ठीक है तो यहाँ पे आपके पास आपका सबसे पहला सवाल है आप चाहो तो वीडियो को यहीं पे pause करो इसको कुछ से solve करो और फिर इसका solution आप देख सकते हो चलिए तो यहाँ पे सवाल में हम से कहता है the aperture diameter of a telescope is 5 meter आपको telescope का aperture diameter यानि कि capital D दे रखा है separation between the moon and the earth is this much with light with light of wavelength this much the minimum separation between the objects on the surface of moon so that they are just resolved तो आपसे small d पूछा जा रहा है समझ में आ रहा है यह दोनों objects basically आपको मून पे है और यह आपका जो telescope है वो अर्थ पे है right earth और moon के बीच का दूरी हमें दे रखा है 4 into 10 to the power 8 meters आपको small d पूछा जा रहा है so small d is equal to what x into theta x into theta और theta का अमारे पास formula है data सको put के जा answer लेकिया यह बहुत बढ़िया तो आप देख सकते है सवाल easy है difficult नहीं है लेकिन आपको formula concept तो पता होना चाहिए कम से कम the value of numerical aperture ध्यान से देखियेगा the value of numerical aperture of the objective lens of a microscope is 1.25 तो यह 1.25 क्या है mu into sine beta mu into sine beta if light of wavelength 5000 angstrom is used the minimum separation between two points to be seen as distinct will be how much तो direct formula based question है d minimum आपसे पूछा जा रहा है 1.22 lambda upon 2 mu sine beta हमारे पास mu sine beta की value दे रखी है this is your numerical aperture तो आपको mu sine beta को replace करना है 1.25 से substitute किजिए datas को put किजिए आपको answer निकल के आ जाएगा बताए और क्या चाहिए अपने को यह अपना third question है ध्यान से देखिये a compound microscope of an objective lens of focal length 1 cm आपको FO दे दिया है an eye piece of focal length 5 cm आपको FE दे दिया है सवाल पढ़ते चलिए और चल्दी जल्दी यहाँ पे आप given चीजों को लि and the objective lens at which the strain on the eye is minimum अब यह होता है concept आपने formula रट लिया आपको लेकिन नहीं इसका working पता है नहीं आपको इसका construction पता है आपसे सवाल में कह रहा है at which the strain on the eye is minimum आपके आँखों पे तनाव सबसे कम कब होता है जब आपका final image infinity पे हो at that time your eye is at relaxed state बढ़िया है अब आप ध्यान से द दिया है यह आपका हो गया compound microscope का construction छोटा वाला FO and this is your FE हमसे सवाल में चाहता है कि final image बने infinity पे final image infinity पे कब बनेगा जब इसके कारण image यह जो H1 बना है यह इस lens के focal length पे बने focal length पे बने आपको tube length दिया था capital L 10 cm आपको FE पता है 5 cm तो क्या आपको यह VO नहीं पता चल गया इस lens के करान आपको image कहां बन रहा है so this VO is L-FE which is your 5 cm आपको अगर VO पता है आपको अगर यह FO पता है तो आप यह UO नहीं निकाल लोगे object distance क्या है solve कर लो लगा दो lens formula answer आ जाएगा है कि नहीं चलिए आगे बढ़ते question number 4th if we need a magnification of 375 from a compound microscope of tube length आप ध्यान से देखिए tube length 150 mm है and an objective of focal length 5 mm tube length 150 and FO only 5 तो क्या यह वो condition नहीं satisfy कर रहा है FO is much much smaller than capital L the focal length of IP should be close to अब अगर आपको यह वाला formula नहीं पता है तो आप इस question में struggle करते रह जाएंगे आपको यह formula में direct values को substitute करना है आपको यहां से FE निकालना है and you are good to go ठीक है चलिए यह सवाल देखिए 1992 का है पहले भी और बाद में भी यह सवाल आपको repeat हुआ है PYQ में still not tough but conceptual the resolving power of electron microscope is higher than that of an optical microscope because the wavelength of electron is तो आपको इन दोनों microscope के बारे में जानने का कुछ भी जरूवत नहीं है हाँ आपको बस यह जानना है कि resolving power का relation क्या होता है resolving power is inversely related to lambda तो अगर आरपी जादा है इसका मतलब wavelength कम रहा होगा तो यहाँ पे smaller हो जाएगा I hope आपको यह पूरा session समझ में आया है interesting भी लगा होगा आपने बहुत सारी नई चीज़ी यहाँ पे सीखी होंगी सीखी है तो जरूर comment section में हम यहाँ पे लिख के बताईएगा अगर आप channel पे नए है तो इसको जरूर से subscribe कीजिएगा bell icon को hit कीजिएगा like कीजिएगा अपने